दोस्तों, आज की वीडियो में बात करेंगे कि zerodha KITE APP के अंदर आप trailing stop loss का यूज़ कैसे कर सकते हैं, कैसे आप zerodha KITE APP के अंदर trailing stop loss लगा सकते हैं और अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकते हैं। अगर आप intraday के अंदर ट्रेडिंग करते हैं तो आपको पता ही होगा, कई बार क्या होता है कि हम किसी स्टॉक को बाय करते हैं या सेल करते हैं और हमारा जो टारगेट होता है वो छोटा होता है, लेकिन स्टॉक का प्राइस क्या होता है कई बार बहुत ज़्यादा ऊपर चला जाता है और हमें बाद में पछतावा होता है कि काश हमने अपना टारगेट जो है और भी बड़ा रखा होता ताकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट मिल जाता। तो इस केस में आप trailing stop loss का यूज़ कर सकते हैं। तो आज की इस छोटी सी वीडियो में हम आपको लाइव दिखाएंगे कैसे आप zerodha KITE APP के अंदर trailing stop loss का यूज़ कर सकते हैं और अपने प्रॉफिट को बढ़ा सकते हैं। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आप इसी तरह की वीडियो आगे भी देखते रहें। और इस वीडियो को आपको एंड तक देखना है, तभी आप चीज़ों को डिटेल में समझ पाएंगे, नहीं तो आपको समझ में नहीं आएगा। तो सबसे पहले आपको zerodha KITE APP के अंदर लॉगिन हो जाना है। जैसे ही आप लॉगिन हो जाएंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाई देगा। आप जिस भी स्टॉक के अंदर ट्रेडिंग करना चाहते हैं सिंपल आपको उसी के ऊपर क्लिक करना है। आज हम ओरिएंट के अंदर ट्रेडिंग करना चाहते हैं तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। अगर आप बाय करना चाहते हैं तो आपको बाय के ऊपर, नहीं तो आपको सेल के ऊपर क्लिक करना है। तो आज हम इसे बाय करना चाहते हैं तो हम इसे बाय के ऊपर क्लिक करेंगे। जैसे ही आप बाय के ऊपर क्लिक करेंगे, क्वांटिटी के अंदर आपको डालना है कि आप कितने शेयर बाय करना चाहते हैं। तो आप जितने भी शेयर बाय करना चाहते हैं वो आपको यहाँ पर क्वांटिटी के अंदर डाल देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको प्राइस डालने का ऑप्शन दिखाई देगा। अगर आप लिमिट ऑर्डर लगाना चाहते हैं तो यहाँ पर आप खुद का प्राइस भी डाल सकते हैं। आप जिस भी प्राइस के ऊपर बाय करना चाहते हैं वो प्राइस आपको यहाँ पर डाल देना है। आज हम इसे मार्केट प्राइस पे बाय करना चाहते हैं तो यहाँ पर हम मार्केट ही रखेंगे। उसके बाद प्रोडक्ट को आपको intraday ही रखना है, क्योंकि intraday के अंदर ही आप trailing stop loss का यूज़ कर सकते हैं। लॉन्ग टर्म के अंदर आप नहीं कर सकते हैं, डिलीवरी के अंदर आप trailing stop loss का यूज़ नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको intraday ही रखना है। उसके बाद आपको सिंपल स्वाइप टू बाय के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप बाय के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीट लिख के आ गया है। आपको ऑर्डर के अंदर जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कंप्लीट लिख के आ गया है। तीन सौ तेईस रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे हमारा स्टॉक बाय हो चुका है, जो कि एक शेयर हमने बाय किया है। उसके बाद आपको यहाँ पर पोर्टफोलियो वाले ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको पोजीशन के अंदर जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक शेयर हमारा बाय हो चुका है, जो कि एम आई एस के अंदर यानी कि intraday के अंदर हमने बाय किया है। यहाँ पर एवरेज प्राइस क्या है वो भी आप यहाँ पर देख सकते हैं। तीन सौ तेईस रुपये नब्बे पैसे के प्राइस पे हमारा स्टॉक बाय हो चुका है। अब यहाँ पर trailing stop loss का यूज़ कैसे करते हैं, चलिए ये देख लेते हैं। तो आपने जिस भी स्टॉक को बाय किया है सिंपल आपको उसी के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपको एग्जिट के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको एस एल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं एस एल के ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप देख सकते हैं प्राइस डालने का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि आप कितने रुपए का Stop Loss लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर आप जो भी Stop Loss लगाना चाहते हैं वो प्राइस आपको यहाँ पर डाल देना है। तो तीन सौ चौबीस रुपये के प्राइस पे हमने बाय किया था, तो तीन सौ बीस रुपये का यहाँ पर हम Stop Loss लगाना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम तीन सौ बीस।
रुपये डाल देंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है, यहाँ पर आप देख सकते हैं टिगर का ऑप्शन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आपको डालना है कि आप कितने रुपए का टिगर प्राइस डालना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम तीन सौ इक्कीस रुपये का टिगर प्राइस लगाना चाहते हैं, तो यहाँ पर हम तीन सौ इक्कीस रुपये डाल देंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन सौ बीस रुपये का हमारा Stop Loss हो गया है और तीन सौ इक्कीस रुपये का हमारा टिगर प्राइस हो गया है। उसके बाद यहाँ पर प्रोडक्ट में आपको intraday ही रखना है, क्योंकि intraday के अंदर हमने बाय किया था तो intraday ही रखना है यहाँ पर आपको। उसके बाद आपको simple to swipe to sell के ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही आप स्वाइप टू सेल के ऊपर क्लिक करते हैं आपको ऑर्डर्स के अंदर आ जाना है और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपने जो भी Stop Loss लगाया होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा, जो कि हमने तीन सौ बीस रुपये का Stop Loss लगाया था वो हमें यहाँ पर पेंडिंग के अंदर दिखाई दे रहा है, क्योंकि स्टॉक का प्राइस तीन सौ चौबीस रुपये चल रहा है और Stop Loss हमने तीन सौ बीस रुपये का लगाया है। अगर ये स्टॉक तीन सौ बीस रुपये तक आ जाता है तो हमें यहाँ पर लॉस हो जाएगा। अगर ये स्टॉक यहाँ से ऊपर जाता है तो हमें प्रॉफिट होना शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पर ओपन के अंदर आप देख सकते हैं जो भी ऑर्डर आपके ओपन में होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे और जितने भी एग्जीक्यूट हो चुके होंगे वो आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। तो यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं कि तीन सौ बीस रुपये का हमने Stop Loss लगा दिया है। अब आपको यहाँ पर समझने की ज़रूरत है कि trailing stop loss आखिर हम कैसे लगा सकते हैं, कैसे हम अपने Stop Loss को ट्रेल कर सकते हैं। बेसिकली trailing stop loss का मतलब होता है कि आप अपने Stop Loss को ऊपर चढ़ाते हैं, यानी कि ट्रेल करते हैं। जैसे जैसे आपका स्टॉक का प्राइस ऊपर जाता जाता है वैसे वैसे ही आपका trailing stop loss भी ऊपर जाता जाता है। अगर आप एंजल ब्रोकिंग के अंदर अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाते हैं तो उसके अंदर ऑटोमेटिकली हो जाता है, लेकिन zerodha के अंदर आपको मैनुअली करना पड़ता है। तो कैसे करते हैं चलिए देख लेते हैं। तो आपने जो भी Stop Loss लगाया था सिंपल आपको उसी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद आपको मॉडिफाई के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने जो भी Stop Loss लगाया होगा वो आपको यहाँ पर दिखाई देगा। तीन सौ चौबीस रुपये के प्राइस पे हमने बाय किया था और तीन सौ बीस रुपये के प्राइस पे हमने Stop Loss लगाया था। अब मान लीजिए स्टॉक का प्राइस तीन सौ तीस रुपये चला जाता है, तीन सौ बत्तीस रुपये चला जाता है या तीन सौ पैंतीस रुपये चला जाता है, तो उसी तरह से आप अपने Stop Loss को भी चेंज कर सकते हैं। यानी कि तीन सौ बीस रुपये का जो Stop Loss हमने यहाँ पर लगाया है, मैं चाहूँ तो तीन सौ बाईस रुपये का लगा सकता हूँ, तेईस रुपये का लगा सकता हूँ, चौबीस रुपये का लगा सकता हूँ, पच्चीस रुपये का लगा सकता हूँ। यानी कि जैसे जैसे आपका स्टॉक का प्राइस ऊपर जाता रहेगा वैसे वैसे आपको अपने Stop Loss को भी ऊपर लेके जाना है। इसी को हम trailing stop loss बोलते हैं। एंजल ब्रोकिंग के अंदर ऑटोमेटिकली हो जाता है, लेकिन zerodha के अंदर आपको मैनुअली करना पड़ता है। तो यहाँ पर तीन सौ बीस रुपये का Stop Loss हमने लगाया था और यहाँ पर हम मान लीजिए तीन सौ बाईस रुपये कर देते हैं। जैसे ही आप मॉडिफाई के ऊपर क्लिक करेंगे आपका ऑर्डर प्लेस हो जाएगा और इसी तरह से आप trailing stop loss का यूज़ कर सकते हैं zerodha KITE APP के अंदर। अगर आप एंजल ब्रोकिंग के अंदर अपस्टॉक के अंदर अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाते हैं तो उसके अंदर अलग से एक फीचर दिया जाता है, वहाँ पर आपको बार बार मॉडिफाई नहीं करना पड़ता है, वहाँ पर सिर्फ एक बार आपको डालना पड़ता है और वो अपने आप ही चलता रहता है। जैसे जैसे स्टॉक का प्राइस ऊपर जाता रहता है वैसे वैसे आपका Stop Loss भी ऊपर जाता रहता है। लेकिन zerodha के अंदर ये फीचर अभी नहीं है, आने वाले सालों में हो सकता है कि आपको ये फीचर देखने को मिले।
तो उम्मीद करता हूं कि आपको एक छोटा सा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर आपको पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आप इसी तरह की वीडियो आगे भी देखते रहें। अगर आप अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं zerodha के अंदर, अपस्टॉक के अंदर, एंजल ब्रोकिंग के अंदर या Groww App के अंदर, आप जिसमें भी अपना डीमैट अकाउंट ओपन करवाना चाहते हैं, सारे लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। आप चाहें तो अपना फ्री में डीमैट अकाउंट ओपन करवा सकते हैं। अगर आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के अपना सवाल पूछ सकते हैं, हम आपकी पूरी हेल्प करेंगे। तो मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए हैप्पी इन्वेस्टिंग।